यदि आप अपना फेस बिल्कुल साफ स्वच्छ क्लीन चमकदार बनाना चाहते हैं तो यह काम करना शुरू कर दो। इसका असर आपको अपने फेस पर दो से तीन दिन में देखने को आराम से मिल जाएगा। यदि आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। वीडियो को आप लाइक नहीं करते तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। एक बात और, किसी किसी के होंठ ब्लैक ब्लैक से दिखने लगते हैं, उनके होंठ काले काले से नज़र आने लगते हैं, लड़का हो या लड़की हो। सर्दी के मौसम में अक्सर ऐसा देखने को मिलता है। तो मैं आपको बहुत ही अच्छी चीज़ बता देता हूँ। आपको सप्ताह में एक बार, ऐसा आपको डेली नहीं करना है, ध्यान से सुन लेना। सप्ताह में एक बार एक नींबू का टुकड़ा काटना, उसमें ज़रा सी चीनी लगाना और ज़रा सी चीनी लगाने के बाद आपको अपने होंठों पर हल्की हल्की सी उस नींबू से मसाज करनी है। मसाज करने के एक दो मिनट के बाद आपको अपने होंठ साफ कर लेने हैं, पानी से धो लेने। सप्ताह में एक दिन करना, आपके होंठों से कालापन खत्म हो जाएगा। दोबारा से आपके होंठों का कलर रेड रेड गुलाबी नज़र आएगा, आपके होंठ बेहद खूबसूरत नज़र आएंगे। क्योंकि नींबू में विटामिन सी होता है। फेस की गंदगी हुई, होंठों के ऊपर कालापन हुआ या फिर आपकी स्किन पर कहीं भी कालापन है तो उस कालापन को हटाने के लिए विटामिन सी यानी कि नींबू के रस में जो कि पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है, तो नींबू बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होता है। चलिए फ्रेंड, अब हम बात करते हैं उस फेस पैक के बारे में जो कि आपको सप्ताह में एक दिन दो दिन आपको जितना टाइम मिले आपको ज़रूर लगाना चाहिए। दो दिन तो सप्ताह में ज़रूर लगाना ही चाहिए। एक पके हुए केले के दो गोल गोल पीस काट लेने हैं, उनको बिल्कुल बारीक पेस्ट बना लीजिए। फिर फ्रेंड आपको उस पेस्ट में केवल दो चम्मच मिल्क मिलाना है। कच्चा मिल्क मिला देंगे तो अच्छा रहेगा। दो चम्मच कच्चा मिल्क मिला लीजिए और फ्रेंड आपको उसमें एक चम्मच शहद मिलानी है। इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद एक फेस पैक तैयार करके रख लेना। और फ्रेंड उस फेस पैक को आपको खुली जगह में कम से कम 10-12 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। फिर इसके बाद आपको अपना चेहरा क्लीन करना है और जब आपका चेहरा धुल के बिल्कुल साफ़ हो जाए, आपकी फेस की स्किन से गंदगी साफ़ हो जाए और जब आपकी फेस की स्किन सूख जाए तो इस मिश्रण को लगाने से पहले आपको एक काम और करना है। जरा सी दो चार बूंदें आपको गुलाब जल की लेनी है, अपने फेस पर लगा लेनी है कॉटन से। और जब गुलाब जल आपके फेस की स्किन पर सूख जाए फिर इसके बाद आपको इस फेस पैक को अपने चेहरे पर 10-15 मिनट के लिए लगाए रखना है। जब यह फेस पैक आपके फेस पर सूख जाए फिर आपको नॉर्मल पानी से, ताज़े पानी से अपना फेस क्लीन कर लेना है। जब आपका फेस क्लीन हो जाए उसके पाँच छः मिनट बाद आप देखेंगे कि आपके फेस पर खूबसूरती दिखाई देने लगेगी। सप्ताह में आप इसको दो दिन बार करेंगे, आपका फेस बिल्कुल क्लीन, साफ सुथरा, चमकदार, गोरा नज़र आने लगेगा। सप्ताह में इसको दो बार ज़रूर करें, आप इसका असर देख के यकीन नहीं करेंगे। इस रेमेडी से जुड़ा हुआ आपके मन में किसी भी तरह का कोई क्वेश्चन, सवाल है तो कमेंट में ज़रूर पूछना, मैं आपको तुरंत ही रिप्लाई दूंगा। तो फ्रेंड आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।